हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोई भी लीव अब HRMS module के थ्रू ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। तो आज हम सीख को कैसे ऑनलाइन HRMS के द्वारा अप्लाई करते हैं इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो अपने HRMS ID के पोर्टल पर आ गए हैं, जो ऑनलाइन आप अपना आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। तो अपने HRMS ID को क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लिए हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको ऊपर में new leave application, my leave application और लीव का रिकॉर्ड है, वो टोटल चीज़ इसमें दिखाता है। तो सबसे पहले अगर आप नया अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको माई न्यू लीव एप्लीकेशन में जाना होगा। सबसे ऊपर में ही आपको दिख रहा है माई न्यू लीव एप्लीकेशन, उस पर क्लिक करिएगा तो आपको इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसके बाद देखिए इसमें सारा चीज़ डिटेल ऊपर में दिया गया है। तो सबसे पहला मैं आपको लीव, कौन सा लीव आप लेना चाहते हैं वो लीव चुनना है। उसके बाद कब से कब तक है वो, उसके बाद आपको हेड क्वार्टर में नो लगाना है, क्योंकि आप जब किसी दूसरे जगह जाते हैं तो आपको यस लगाना है, लेकिन आपको अपना सेक्शन से ही छुट्टी लगाना है तो आपको नो लगाना पड़ेगा। और किस पर्पज़ से लिए हैं, हेल्थ इशू है तो हेल्थ इशू, और उसको आप अपलोड करना है। उसके बाद HRMS ID को सुपरवाइज़र को डालना है और उसके बाद आपको सेव एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले ऊपर में देखिए नेचर ऑफ लीव, किस तरह का लीव लेना है उसको पर आपको क्लिक करना है। तो नेचर ऑफ लीव पर जैसे ही क्लिक करिएगा तो इस तरह से खुलेगा। तो यहाँ पे आपको अगर आप सिक का अप्लाई कर रहे हैं तो सिक का अप्लाई में दो ऑप्शन आता है, leave on half average pay L H A P, दूसरा में कम्यूटेटेड लीव। तो देखिए दोनों में अंतर क्या है। तो एल एच ए पी जो है ना, उसमें आपको जब एक लीव लगाते हैं, एक दिन का सिक मिलता है तो एक ही कटेगा, उसमें आपको हाफ एवरेज पेमेंट मिलता है, यानी एक दिन का आधा पेमेंट मिलता है। लेकिन कम्यूटेटेड लीव में अगर आप लगाते हैं तो आपका एक सिक के दो आपका लीव कटता है, जिसमें आपको फुल पेमेंट मिलता है। तो इसका सबसे बड़ा यहाँ पे आपको चुनना है। तो आपको अगर फुल पेमेंट लेना चाहते हैं तो कम्यूटेटेड लीव में आपको क्लिक करना होगा। अगर सिक में है तो आपको कम्यूटेटेड लीव में आपको क्लिक करना पड़ेगा। अगर आप एल एच ए पी में करते हैं तो आपको पूरा पेमेंट नहीं मिलेगा, बल्कि हाफ पेमेंट मिलेगा। तो आपको क्या करना है, कम्यूटेटेड लीव में सिलेक्ट कर लेना है अगर आप पूरा पेमेंट लेना चाहते हैं तो। उसके बाद आपका डेट चूज करना है, कौन सा डेट से कौन सा डेट तक है वो आपको प्रॉपर चुन लेना है। तो जैसे मैं सात आठ दो हज़ार तेईस से लेकर के और दूसरे साइड में उन्नीस आठ दो हज़ार तेईस तक मेरा सिक का था, तो वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। तो देखिए हम दोबारा फॉर्म भर रहे हैं, इसके कारण यहाँ पे लिख रहा है। तो इस तरह से डेट सेलेक्ट करने के बाद आपको हेड क्वार्टर परमिशन में नो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे रीज़न देना है, तो हेल्थ इशू या फिर जो भी रीज़न है, हेल्थ इशू या फिर मेडिकल में एडमिट हो, तो उस तरह से आप यहाँ पे रीज़न लिख सकते हैं। अब क्या करना है कि इसके बाद, अब इसके बाद गाइज आ जाना है यहाँ पे आपको देखिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। तो जो भी हॉस्पिटल से आपको मेडिकल सर्टिफिकेट मिला है उसको आपको पीडीएफ में बना लेना है और उसके बाद उस पीडीएफ को यहाँ पे आपको देखिए मेरा बना लिए हैं सिक्स सर्टिफिकेट करके लिखा हुआ है, यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद अपलोड पर क्लिक करना है। जैसे ही अपलोड पर क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पर अपलोडिंग का दिखाएगा, सौ परसेंट अपलोडिंग हो जाएगा तो आपको यहाँ व्यू दिखाएगा। अगर अपलोड नहीं होता है तो वहाँ पर आपको व्यू नहीं दिखाएगा। तो जैसे ही अपलोड हो जाएगा तो आप क्या करना है, अपना सुपरवाइज़र के जो आईडी है या फिर उनका नाम आपको पता है या HRMS ID है, तो जैसे ही डालिएगा तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। तो एक्चुअल में जो भी रहेगा उनका HRMS ID डालते हैं तो आपको वहाँ पे उनका नाम आ जाता है और फिर आप सिलेक्ट करके आप उसको यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। एक बार आप इसको आराम से देख सकते हैं कि आपको कौन डेट सही डाला है या नहीं, और उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते हैं तो आपका फॉर्म जिस सुपरवाइज़र के HRMS ID डाले हैं उनके पास चला जाएगा। वहाँ जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिए क्लिक करना है और यहाँ क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरा फॉर्म सबमिट हुआ है या नहीं, और फिर वह फॉर्म वो आपको HRMS ID में सुपरवाइज़र के पास चला जाएगा। अगर आप कम्यूटेटेड लीव में सिक वाला नहीं डालते हैं, एच जो एल एच पी है उसमें डालते हैं तो आपको फिर फुल पेमेंट नहीं मिलता है, आपको हाफ पेमेंट मिलेगा। लेकिन आप कम्यूटेटेड लीव में सिक के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको एक सिक, एक दिन का सिक रहेगा तो आपको डबल कटता है और फिर आपको फुल पेमेंट उसमें मिलता है। तो इस तरह से आपको sick apply करना है कम्यूटेटेड लीव में जा कर के, और आप उस एप्लीकेशन को आप अपने फिर HRMS ID में देख सकते हैं। फिर से एक बार बता दूं आप लोग को, अगर आप फुल पेमेंट लेना चाहते हैं तो आपको कम्यूटेटेड लीव में डालना है। अगर आप हाफ पेमेंट लेना चाहते हैं तो आपको एल एच ए पी जो है उसमें आपको अप्लाई करना है। तो आप फुल पेमेंट लेना चाहते हैं तो आपको कम्यूटेटेड लीव में जाना है। ये देखिए आपको यहाँ पे हम मेरा दिखा रहा है कि जब आप जैसे मेरा जितना दिन का है उससे दुगना कटा तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन आप एल एच ए पी में डालते हैं तो आपको दुगना नहीं कटेगा और आपका हाफ पेमेंट ही मिलेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप HRMS मॉड्यूल के थ्रू sick apply कर सकते हैं। तो अगर आप भी कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे फिर से आप एक बार देख लीजिए कम्यूटेटेड लीव और एल एच ए पी, तो कम्यूटेटेड लीव में सिक को ही अप्लाई करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।